नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ हरी मिर्च फ्राई की रेसिपी को लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटी बनकर तैयार होती है। आप इसे रोटी, पराठा, पूरी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम हरी मिर्च ले ली है। तो ये मोटी वाली हरी मिर्च मैंने ले रखी है, जो बहुत ही कम तीखी होती है। तो हमने इसे धुल के कपड़े से पोंछ लिया है। अब हम इसे बीच में से कट कर लेते हैं। तो इस तरीके से देखिए हम इसे बीच में से कट कर ले रहे हैं और इसमें जो बीज होते हैं ना, उसे हमें निकालना नहीं है, क्योंकि ये जो मिर्च होती है ना, बहुत ही हल्की तीखी होती है। तो इस तरीके से हमें सभी मिर्च को बीच में से कट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मिर्च को मैंने सभी मिर्च को बीच में से कट कर लिया है। तो इसे अभी साइड पे रख देते हैं। अब गैस के ऊपर एक कढ़ाई चढ़ा दिया है और मैंने यहाँ पे देखिए खड़े मसाले ले लिए। एक चम्मच मैंने सौंफ, एक चम्मच खड़ा धनिया और आधा चम्मच काला मिर्च ले लिया है और एक चम्मच जीरा ले लिया है। तो इसे हमें रोस्ट कर लेना है। तो इसे हम कढ़ाई में डाल देते हैं, फ्लेम को लो टू मीडियम कर लेते हैं और दो से तीन मिनट के लिए मसालों को भून लेना है और इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आने लगे इतना हमें इसे भून लेना है। और इस तरीके से मसालों को भून के बनाने से बहुत ही टेस्टी सी चटपटी सी हमारी जो मिर्च होगी वो बनकर तैयार हो जाती है। इधर हमारे मसाले भून चुके हैं तो गैस को कर देते हैं बंद और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ पे देखिए प्लेट में निकाल लिया है मसालों को, इसे हमें ठंडा कर लेना है। अब मैंने गैस के ऊपर एक कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई पे यहाँ पे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल देते हैं। तो सरसों के तेल में किसी भी चीज़ को बनाइए वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। यहाँ पे देखिए तेल गर्म हो चुका है। तो मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच सरसों, आधा चम्मच अजवाइन, दो पिच हींग ले लिया है। इस सबको हम तेल में डाल देते हैं। फ्लेम को यहाँ पे बिल्कुल लो कर लेते हैं और इसे हल्का सा मैंने भून लिया है। अब यहाँ पे कटी हुई मिर्च को हम डाल देते हैं कढ़ाई में और इसे हमें चला देना है। मिर्च जो है बहुत ही जल्दी से फ्राई हो जाती हैं। तो इस तरीके से फ्लेम को यहाँ पे बिल्कुल लो ही रखना है और हमें अच्छे तरीके से इसे चला देना है। तो यहाँ पे हमने इसे अच्छे से चला दिया है। अब इसे हमें दो मिनट के लिए कवर कर देना है। दो मिनट के बाद देखिए इसमें हल्के हल्के से आप लोग को स्पॉट्स नज़र आ रहे होंगे। तो ये देखिए वाइट वाइट से स्पॉट्स इसमें दिख रहे होंगे। तो इसे हमें चला देना है। तो इस तरीके से देखिए मैंने इसे एक बार चला दिया है और फिर से हम इसे दो मिनट के लिए कवर कर देते हैं। और इधर देखिए जो मसाला हमारा ठंडा हो चुका है तो इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। उसके लिए मैंने मिक्सी का जार ले लिया। मसालों को मिक्सी के जार में डाल के इसे हमें ग्राइंड कर लेना है।
यहाँ पे देखिए मसाला हमारा जो है अच्छे से पिस चुका है, ये देखिए। तो इसे अभी हम साइड पे रख देते हैं और इधर हमारी मिर्च जो है अच्छे से देखिए इसमें कलर नज़र आ रहे हैं, ये देखिए आपको। तो ये देखिए काफ़ी ये सॉफ्ट हो चुकी है। तो मिर्च जो है बहुत ही जल्दी से सॉफ्ट हो जाती है। तो हमें भी क्या करना है, फ्लेम को बिल्कुल लो ही रखना है और जो हमने मसाले को पीस के रखा था उसे हम डाल देते हैं और इसे हम चला देते हैं। अब हम इसमें क्या करेंगे, नमक डाल देते हैं। तो यहाँ पे आधा चम्मच मैंने नमक डाल दिया, टेस्ट का अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। साथ ही मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। अब मैंने यहाँ पे एक चम्मच नारियल का बुरादा डाल दिया है। इससे क्या है, टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है मिर्च फ्राई का। तो इस तरीके से मैंने मसालों को डाल दिया है, इसे हम एक बार चला देते हैं। तो इस तरीके से देखिए फ्लेम को बिल्कुल लो ही रखिएगा, चाहो तो एक दो चम्मच यहाँ पे आप पानी भी डाल सकते हैं। तो हम इसे दो मिनट के लिए इसे कवर कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो मिनट के कवर करने के बाद देखिए जो मिर्च है वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुकी है। ये देखिए थोड़ी मोड़ी इसमें कसर जो बची हुई है वो अभी हम इसे और थोड़ा सा पकाएंगे तो हो जाएगा ठीक। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल दिया है और इसे हम मिक्स कर देते हैं। तो अमचूर पाउडर डालने के बाद एक मिनट के लिए और हम मिर्च को पका लेंगे ताकि जो अमचूर पाउडर है वो हमारी मिर्च पे अच्छी तरीके से जो फ्लेवर है उसका आ जाए। तो यहाँ पे देखिए एक मिनट के बाद देखिए हमारी मिर्च जो है अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुकी, मसालों का फ्लेवर भी अच्छी तरीके से हमारी मिर्च के अंदर आ चुका है। तो अब हम गैस को कर देते हैं बंद और ये देखिए बहुत ही टेस्टी सी चटपटी हमारी मिर्च फ्राई बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए इसका कलर टेक्सचर देखिए कितना ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो चलिए कर लेते हैं हम इसे सर्व। और ये देखिए फ्रेंड्स, hari mirch फ्राई बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटी बनकर तैयार हुई है। इसे आप रोटी, पराठा, पूरी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अगर आप ट्रैवल में भी कहीं बाहर जा रहे हैं तो इसे आप ले जा सकते हैं और इसे आप दो तीन दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा फ्रेंड्स टेस्टी बनी हुई है। I hope video आप लोग को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा। चैनल।